हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब ठीक होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको फ्री में पौधा किस तरह से ग्रो करें इसके बारे में बताएंगे। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बीज से पौधा ग्रो कर कर दिखाएंगे। दोस्तों, अगर आप मार्केट में से कोई भी फल खरीदते हैं तो उसमें से बीज तो निकलता ही है। अगर आप उस बीज को अपने घर में किसी भी एरिया में लगा दें और उसकी केयर कर लें तो वह आगे चल चलकर पेड़ बन सकता है और आपको ढेरों फल और फूल दे सकता है। इसी तरह हमने ये मार्केट में से आम लिए थे और उनमें से ये गुठली निकली है। इस गुठली से आज हम आपको आम का पौधा तैयार कर कर दिखाएंगे, तो इसीलिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हम आज आम के पौधे को इस गुठली से तैयार करके आपको दिखाएंगे। दोस्तों, अगर हम किसी भी बीज को मिट्टी में लगा देते हैं तो वो धीरे धीरे से ग्रो हो जाता है, लेकिन ऐसा आम के पौधे के साथ नहीं होता। आम के पौधे में को ग्रो करने के लिए इस गुठली को हमें रब करके इसमें से बीज निकालना पड़ेगा। अगर आप इसको रब करके नहीं निकालना चाहते तो आप इसे तोड़कर भी इसमें से बीज निकाल सकते हैं, तो वो बहुत ही जल्दी से ग्रो होगा। तो हम इस गुठली को वॉल पर रब करके इसमें सुराख करेंगे और फिर इसे गमले में लगाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि इसके दोनों साइड में सुराख हो चुका है, ऊपर और नीचे। तो अब हम इसे गमले में लगाते हैं। इसको लगाने के लिए हमने यहाँ पर 10 इंच का गमला लिया है और इसमें हमने गार्डन सॉइल ही डाली है। तो अब हम इसके बीच में एक गड्ढा खोद लेंगे और इसमें इस गुठली को डाल देंगे और इसके ऊपर हमने आधे से एक इंच तक मिट्टी डाल देनी है और इसके बाद हम इसको पानी डालकर ऐसे ही ओपन एरिया में छोड़ देंगे। अगर आप इसको धूप, छाँव या किसी भी जगह पर रख रहे हैं तो ये आसानी से ग्रो हो जाएगा। अगर इसको बरसात का पानी मिल रहा है तो ये ग्रोथ बहुत ही तेज़ी से करेगा। तो अब हम इसको नॉर्मल पानी डालकर ओपन एरिया में रख रहे हैं। तो अब हम आपको दिखाते हैं 25 दिन के बाद। आप इसका 25 दिन के बाद रिज़ल्ट देख रहे हैं कि ये गुठली से बाहर आ चुका है और इसने अभी छः से सात पत्ते निकाले हुए हैं, लेकिन पत्ते इसके बहुत छोटे हैं, फिर भी इसने अभी ग्रोथ करना स्टार्ट कर दिया है। तो अब हम आपको 40 दिन के बाद दिखाते हैं कि ये पौधा कितना बड़ा हो चुका है। 40 दिन के बाद आप देख रहे हैं कि जो इसके छः से सात पत्ते थे वो बड़े हो चुके हैं और साथ ही साथ कुछ नए पत्ते निकलने भी स्टार्ट है। तो अब हम आपको दिखाते हैं पचपन दिन के बाद। तो देखिए दोस्तों, इसने कुछ और पत्ते निकाल लिए हैं। तो अब मैं आपको इसको थोड़ा बाहर निकाल कर दिखा देती हूँ कि इसने काफ़ी पत्ते निकाल लिए हैं और साथ ही कुछ और पत्ते निकालने का प्रोसेस इसका जारी है। तो अब हम आपको दिखाते हैं पैंसठ दिन के बाद। तो पैंसठ दिन के बाद आप देख रहे हैं कि इसने कुछ और पत्ते निकाले हैं। तो अब हम इसको ट्रांसप्लांट करेंगे किसी और जगह पर। तो चलिए दोस्तों, इसको ट्रांसप्लांट कर देते हैं।
इस पौधे को ट्रांसप्लांट करने के लिए हमने ये जगह चुनी है। हमारे माली ने खड्डा खोद दिया है और अभी वो भर भी रहा है। इससे पहले कि वो इस खड्डे को भर दे, हम जल्दी से इस पौधे को इसमें ट्रांसप्लांट कर देते हैं। तो हमने ये खड्डा तकरीबन 10 इंच तक खोदा है। आप इस आम की रूट्स देख सकते हैं कि इस आम के पौधे ने कितनी रूट्स बना ली हैं। तो चलिए दोस्तों, इसको अब हम इस खड्डे में लगा देते हैं और मिट्टी भर देते हैं और इसको अब हम पानी डाल रहे हैं। वैसे तो अभी हल्की हल्की बारिश हुई है, लेकिन ज़मीन नीचे से सूखी है, इसीलिए इसको पानी डालना बहुत ही ज़रूरी है। तो हमारे माली जी ने काम तो कर दिया है फिनिश, तो अब वो कोई और जगह ढूंढेगा कि उसको किस जगह पर खड्डा खोदना है। तो हमारा माली था जो वो अपना टूल यहीं पर भूल गया था, तो अब वो टूल लेकर जा चुका है और किसी और जगह खड्डा खोदेगा और किसी और जगह कोई पेड़ पौधा लगाएगा। तो दोस्तों, हमने गुठली से आम का पौधा कर लिया है रेडी। इसीलिए सभी लोग कहते हैं कि आम के आम और गुठलियों के दाम, कि गुठली से हम आम के पौधे को ग्रो भी कर सकते हैं। ये कहावत किसी ने इसके बारे में बहुत ही सही बनाई है। तो अब आप किस बात का वेट कर रहे हैं? आप भी जल्दी से जाइए बाज़ार और ख़रीदिए आम, खाइए और पेड़ उगाइए। ये पौधा अभी बहुत छोटा है और ये धीरे धीरे से ग्रोथ करेगा, क्योंकि कोई भी पौधा जो सीड से ग्रो हुआ हो वो धीरे धीरे से ग्रोथ करता है। हम आपको इसकी अपडेट दिखाते रहेंगे। तो दोस्तों, आपको आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताइएगा। अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और जाते जाते मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।